manish kashyap bihar police के साथ आंख मिचवल खेल रहा था, जब पुलिस का डंडा जो है वो जोर से चलने लगा।
कुर्की जब्ती की कार्रवाई जो है उसे रोक दी गई। सोशल मीडिया पर लोग manish kashyap के पक्ष में तरह तरह के पोस्ट लिख रहे हैं, कह रहे हैं कि ये बहुत बुरा हुआ है।
Bihar का नटवर लाल अगर कोई है तो वो नाम manish kashyap है। दो राज्यों के बीच के रिश्तों को भी बिगाड़ा गया, Bihar सरकार को बदनाम तो किया गया है।
कल सुबह सवेरे खबर ये आई कि Bihar पुलिस के तमाम अधिकारी दल बल के साथ manish kashyap के घर पहुंचे हैं कुर्की जब्ती की कार्रवाई करने। वहीं दूसरी तरफ खबर ये भी आई कि पश्चिम चंपारण के bettiah शहर में स्थित जगदीशपुर थाने में manish kashyap ने आत्मसमर्पण कर दिया है और जब manish kashyap ने आत्मसमर्पण किया तो कुर्की जब्ती की कार्रवाई जो है उसे रोक दी गई और उसके बाद तुरंत आर्थिक अपराध इकाई को खबर की गई कि manish kashyap ने आत्मसमर्पण कर दिया है, आप आइए पूछताछ कर लीजिए। और उसके बाद तुरंत तमिलनाडु की टीम भी पटना पहुंच गई और वो भी manish kashyap से पूछताछ करने चली गई। तमाम तरह के सवाल उठ रहे हैं। सोशल मीडिया पर लोग manish kashyap के पक्ष में तरह तरह के पोस्ट लिख रहे हैं, कह रहे हैं कि ये बहुत बुरा हुआ है। क्या हुआ है, क्यों बुरा हुआ है, क्या ये सही है? manish kashyap की गिरफ्तारी पर उठा रहे सवाल, लोगों के सवाल का जवाब हमारे साथ हमारे सहयोगी बिरजू जो मौजूद है वो देंगे कि आखिर manish kashyap की गिरफ्तारी कितनी सही। क्या लगता है कि manish kashyap गिरफ्तार हुए, यूट्यूबर manish kashyap गिरफ्तार तो नहीं हुए, आत्मसमर्पण उन्होंने किया।
देखिए, सबसे बड़ा सवाल आत्मसमर्पण किया manish kashyap ने, तब अपना आत्मसमर्पण किया है जब पुलिस का डंडा जो है वो जोर से चलने लगा। क्योंकि अब तक manish kashyap bihar police के साथ आंख मिचवल खेल रहा था, हर दो घंटे पर अपना लोकेशन बदल रहा था। यूं कहे तो नटवर लाल की जो कहानी आपने किताबों में पढ़ी या कहानियों में सुनी होगी, टीवी सिनेमा में सुना होगा, तो रियल लाइफ में आज की तारीख में Bihar का नटवर लाल अगर कोई है तो वो नाम manish kashyap है, जो एक यूट्यूबर है। देखिए, यूट्यूब पर हम लोग भी वीडियो बनाते हैं, लेकिन इसलिए पत्रकार कहते हैं क्योंकि पत्रकार विचारों से पत्रकार कोई होता है। आपके विचार क्या हैं, आप किस तरीके से चीज़ों को रखते हैं, सवाल किससे करते हैं, जवाबदेही किसकी है, इन तमाम चीज़ों को आपको ख्याल रखना पड़ता है। manish kashyap ने जिस प्रकार से तमिलनाडु मामले में जो एक बड़ा मास्टरमाइंड के तौर पर देखा गया, जो पुलिस ने, जो पुलिस के हाथ सुराग लगे उसके आधार पर, क्योंकि पुलिस ने एक वीडियो को आधार बनाया है, एक वीडियो, ऐसे बहुत सारे वीडियो हैं जो वायरल हो रहे थे। हमने भी आपको कई वीडियो दिखाया था और ये भी बताया था कि वीडियो की पुष्टि अब तक नहीं हुई है कि ये वीडियो वाकई में, इस वीडियो में बिहारियों को मारा जा रहा है या फिर भगाया जा रहा है। लेकिन manish kashyap ने जिस प्रकार से, क्योंकि जब गिरफ्तारी होनी शुरू हुई, एक वीडियो जो पटना के जक्कनपुर इलाके के बंगाली टोला में शूट किया गया था, एक भाड़े पर किराए पर रूम लेकर शूट किया गया था, इसमें दो युवक जो है पट्टी बांधे हैं, आपको नजर भी आ रहा होगा स्क्रीन पर, और एक ड्रामा क्रिएट किया गया, Bihar को बदनाम ही नहीं करने का, सरकार को बदनाम सिर्फ नहीं करने का, बल्कि दो राज्यों के बीच में संबंध को बिगाड़ने का एक बहुत बड़ा जो है वो, अ, कह सकते हैं कि, अ, क्रिएट किया गया था। एक, अ, एजेंडा कह सकते हैं कि खास पार्टी के एजेंडा के तहत तमाम, तमाम जो लोग थे वो काम कर रहे थे। लेकिन जब पुलिस जो तहकीकात करने लगी तो वीडियो पर तहकीकात हुई तो पता चला कि वीडियो जो है वो तमिलनाडु की नहीं है, बल्कि पटना में शूट किया गया था। Bihar सरकार को बदनाम तो किया गया है, साथ ही साथ दो राज्यों के बीच के रिश्तों को भी बिगाड़ा गया। और इस वीडियो के कारण जो लाखों मजदूर थे तमिलनाडु में, जो दहशत में जी रहे थे, जो Bihar कई लोग बड़ी संख्या में जो लोग Bihar आ गए ट्रेनों में, मतलब बोरे की तरह कोच कर जो Bihar आए, डर के कारण, भय के कारण, वो आज जाने का नाम नहीं ले रहे हैं, क्योंकि Bihar में कोई ऑप्शन नहीं है रोजगार के लिए। अब वो डर के कारण तमिलनाडु नहीं जा रहे हैं। तमिलनाडु में एक बड़ी मतलब कि रोजगार का एक कह सकते हैं कि तिरुपुर का जो इलाका है, तिरुपुर का जो इलाका है वो इंडस्ट्रियल एरिया है, बड़ी संख्या में जो कंपनियां हैं जहाँ Bihar के ज़्यादातर मजदूर जो वहाँ पे काम करते हैं। लेकिन manish kashyap और उसके आदमी द्वारा बनाए गए वीडियो के कारण जो है लोग वहाँ से भागने लगे और Bihar पुलिस की तहकीकात में इस बात का खुलासा हुआ, जो गिरफ्तारी हुई उसमें manish kashyap का भी नाम आया।
एक, एक, एक और बड़ी बात कि ये जो रूम लिए गए थे वो एक महीना पहले लिया गया था, प्लानिंग एक महीना पहले से चल रही थी और उसके बाद इस प्लानिंग के तहत ऐसा किया गया।
हम्म हाँ, एक महीना पहले।
और सबसे बड़ी बात कि manish kashyap जो कि यूट्यूबर है, अगर उनका इंटरव्यू आप देखें, तमाम चैनलों पे उन्होंने दिया है इंटरव्यू, उसमें उन्होंने क्या कहा कि तमिलनाडु में हिंदी पट्टी के लोग बहुत अधिक रहते हैं और वहां भाजपा मजबूत हो रही है, इसलिए तेजस्वी यादव जानबूझकर ऐसा करवा रहे हैं ताकि वहां पर हिंदी पट्टी के लोग भागकर चले आए और भाजपा जो है वो चुनाव में जीते नहीं। क्या लगता है कि एक पत्रकार का इस तरीके का भाषा हो सकता है?
वो तो सबसे बड़ी बात कि जो पॉलिटिकल पार्टी का जो स्टैंड होता है, जो लाइन होता है, उस लाइन का वो इस्तेमाल कर रहे थे। जब आप पे एफआईआर हुआ, अगर बाय the way हम पे एफआईआर होता है तो हम कानून में, भारत के संविधान में विश्वास रखते हैं, हम कानूनी प्रक्रिया में जाएंगे, ना कि आरोप प्रत्यारोप कौन करता है, नेता करता है भाई। नेता पे छापेमारी होती है, नेता पे एफआईआर होता है तो नेता दूसरे पर उसका जो है वो गढ़ मा-, माप देता है कि भाई आपके कारण हुई है। तो ये नेताओं का जुबान है। लेकिन manish kashyap एक यूट्यूबर भी नहीं है, इस बात को समझिए आप, एक यूट्यूबर भी नहीं है। यूट्यूबर का काम होता है कि भाई जो उसका एजेंडा है, जो उसका विषय है, उस विषय पर वो वीडियो बनाता है अपने डॉलर कमाने के लिए, पैसा कमाने के लिए, अपने व्यूज लाइक बटोरने के लिए। manish kashyap एक नेता है, इस बात को मानिए आप, इस बात को manish kashyap भी मानता है। आपको याद होगा कि manish kashyap पहले चुनाव भी लड़ चुका है, आरएसएस वाले संगठन में रह चुका है, और जिस प्रकार से वो वीडियो बनाता है वो ऐसा लगता है कि वो किसी खास पार्टी के एजेंडे को ज़मीन पर लागू कर रहा है। और आज की तारीख में जिस प्रकार से manish kashyap पे एफआईआर हुए, तो manish kashyap का काम यही था कि भाई पुलिस ने एफआईआर किया तो उसका जवाब दिया जाए। बजाय manish kashyap क्या कर रहा था, अपनी टीआरपी बटोरने के लिए वीडियो बना रहा था, रोते हुए कभी-कभी माँ के साथ वीडियो बना रहा था, कभी अपनी झूठी गिरफ्तारी की फोटो तस्वीर वायरल कर रहा था। मतलब टोटली कहा जाए तो नेताओं वाला गुण कूट कूट कर भरा है और देख रहा है कि भाई कैसे Bihar के लोगों को ब्लैकमेल करना है, इमोशनली ब्लैकमेल करना है, क्योंकि अब तक करते आया है और इस बार भी अभी भी वो नहीं मान रहा है इमोशनली ब्लैकमेल करने से। तो इन सब चीज़ों को लेकर भी, और आपको याद होगा दो दिन पहले manish kashyap ने एक वीडियो बनाया था, उसमें उन्होंने कहा था कि, अ, मेरे पास पैसे नहीं है तो मेरा वकील कौन बनेगा, कौन लड़ेगा मेरा केस, लेकिन फिर भी हम जीतेंगे, सच की जीत होती है। ये बात वो भी लगातार कर रहा है। उसी के एक दिन बाद जो है Bihar पुलिस ने तमाम अकाउंट को फ्रीज कर लेता है और उसमें पैसे कितने पाए जाते हैं, बयालीस लाख रुपए।
बयालीस लाख।
ये तो तीन चार अकाउंट की बात है, बाकी जो कैश होंगे, बाकी जो अलग-अलग लोगों के पास होंगे, उसकी तहकीकात भी जारी है। Bihar पुलिस ने एक और बात कहा कि मनी लॉन्ड्रिंग का भी मामला है, कई सबूत साक्ष्य मिले हैं जिसकी पड़ताल की जा रही है। तो एक बड़ी बात है कि एक यूट्यूबर के पास पचासों लाख रुपए मिलते हैं, उसके बावजूद भी आपके तार कई राजनीतिक दलों से, कई जगहों से मिलते हैं।
और सबसे बड़ी बात है, नहीं, सबसे बड़ी बात है कि लोग कहता है कि पत्रकारिता, पत्रकारिता मुझे लगता है कि manish kashyap से पहले से मैं कर रहा हूँ, आप कर रहे हैं, 2016 से मैं इस फील्ड में हूँ। मेरे अकाउंट में बयालीस हज़ार रुपये नहीं होंगे, बयालीस लाख की तो दूर की बात है, बयालीस हज़ार रुपये भी नहीं होंगे। और बयालीस लाख सिर्फ दिख रहा है, manish kashyap ने करोड़ों रुपए कमाए हैं और वो पैसे यूट्यूब और फेसबुक नहीं देगा, करोड़ों रुपए कम नहीं होते हैं। आज के डेट में यूट्यूब और फेसबुक ने इतनी पाबंदियां लगा दी है, इतनी पाबंदियां लगा दी है जिसका कोई कहना नहीं है। कितने पैसे आते हैं हमें भी पता है, हम भी चैनल चला रहे हैं, लेकिन किसी के अकाउंट में अगर बयालीस लाख रुपए मिले और वो कहे कि हम यूट्यूब फेसबुक से कमाए हैं, ये कहना बहुत मुश्किल है।
ए, ए, शशांक, एक बात बहुत कॉमन है manish kashyap को लेकर, जो, अ, Bihar पुलिस ने जिन शब्दों का प्रयोग किया, Bihar पुलिस ने कहा कि आदतन अपराधी है manish kashyap. अब जरा सोचिए कि Bihar पुलिस को ऐसे शब्दों का प्रयोग मजबूरन करना पड़ रहा है, इस शौक से नहीं करना पड़ रहा है। manish kashyap पे अब तक जो है सात आठ मामले हैं, हाल के दिनों में तीन चार मामले दर्ज हुए हैं, फ्रॉड का, धमकी देने का, हिंदू मुसलमान दो धर्मों के बीच में लड़ाई करवाने का, दंगा कराने का, मारपीट करने का, ऐसे कई मामले हैं जो manish kashyap पे पहले से जो है वो दर्ज है। कोई manish kashyap ऐसा नहीं कि manish kashyap कोई आंदोलन से निकला है, manish kashyap कोई आंदोलन कर रहा था तो उस पर, अ, मतलब कि एफआईआर कर दिया गया, कोई प्रोटोकॉल का पालन नहीं किया तो एफआईआर कर दिया। manish kashyap पे हिंदू मुसलमान करने का आरोप है। आपको याद होगा कि पुलवामा अटैक के बाद पटना में क्या हुआ था, पटना में manish kashyap और इसके कुछ दोस्तों ने मिलकर कैसे वहाँ मुसलमानों को पीटा था। यहाँ पे जो व्यापारी थे उनका क्या कसूर था भाई, कश्मीरी व्यापारियों को पीटा गया था, वीडियो बाकायदा बनाया गया था।
कश्मीर कश्मीरी हो।
जैसे आतंकवादी वीडियो बनाता है ना, वैसे वीडियो बनाया था और इन्होंने अपलोड किया था। तो Bihar पुलिस के निगाहें पर ये पहले से थे, अधिकारियों के साथ मारपीट, धमकी, ऐसे कई मामले हैं। तो इसलिए Bihar पुलिस को आदतन शब्द का प्रयोग करना पड़ रहा है। हम आपको लगातार शुरू से कह रहे हैं, तमिलनाडु की खबर जब से चला रहे हैं कि भाई जो वीडियो आ रहे हैं, इस वीडियो की जो प्रूफ है, ये वीडियो अब तक प्रूफ नहीं हो पाया है कि वाकई में वो वीडियो वहीं का है, तमिलनाडु का है, जो कि दो तीन, दो, दो तीन दिन बाद ये स्पष्ट हो गई कि वीडियो वहाँ का नहीं है। हमने भी आपको बहुत प्रमुखता से बताया, जितने फोन कॉल्स आ रहे थे वो यही कह रहे थे भैया हमने वीडियो देखा है, बहुत डर है, बहुत मतलब खौफ का। उस बीच एक पत्रकार का धर्म बनता है, एक समाजसेवी का धर्म बनता है, एक नेता का कर्तव्य बनता है कि चीजों को कंट्रोल करे, डर और भय के वातावरण को खत्म करे।
पुलिस और प्रशासन लास्ट में एक्टिव हुई, चीजें कंट्रोल की, लेकिन यूट्यूबर्स और तमाम जो कुछ नेता थे उन लोगों ने माहौल को बिगाड़ने में अपनी भूमिका को बहुत बड़े पैमाने पर अदा किया है।
चलिए बिल्कुल, तो आपने सुना किस तरीके से Manish Kashyap का जो प्लानिंग था वो सफल हुआ। बहरहाल इस खबर में इतना ही, बने रहे हमारे साथ और देखते रहें The India Top.